दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर STUDY WITH SAVI। मैं हूं सविता। दोस्तों, आज की इस क्लास में हम जानेंगे B.Ed 1st year के paper third educational technology and ICT में मोस्ट Important Topics कौन-कौन से हैं। तो दोस्तों, इसके पहले हमने बी-, अ, paper 1st और paper सेकंड को बहुत अच्छे से कवर किया है। उसमें हमने जाना है कि कौन-कौन से टॉपिक आपको पढ़ने हैं एग्ज़ाम के लिए। तो यहाँ पर आज हम paper थर्ड में जानेंगे कि आपको एग्ज़ाम के लिए क्या-क्या पढ़ना है। इतना अगर आप पढ़ लेते हैं, इतना अगर आप कवर कर लेते हैं ये सारे topics को, तब आपके बहुत अच्छे स्कोर आ जाएंगे। तो दोस्तों देखिएगा, आज के paper थर्ड में यूनिट फर्स्ट है educational technology, origin, meaning, nature, scope and need. तो यहाँ पर आपको इस यूनिट में पढ़ना है शैक्षिक तकनीकी के बारे में। शैक्षिक तकनीकी का अर्थ क्या होता है, इसकी आवश्यकता क्यों है, इसकी उत्पत्ति कैसे हुई और महत्व, विशेषता और उद्देश्य के बारे में। तो शैक्षिक तकनीकी के बारे में आप बहुत अच्छे से इसको कवर करेंगे। शैक्षिक तकनीकी व शिक्षण तकनीकी क्या होती है, इसमें अंतर क्या है इन दोनों में, ये चीज़ें आपको पढ़ लेनी है। आगे देखेंगे हार्डवेयर उपागम, जिसे कठोर उपागम भी कहते हैं, सॉफ्टवेयर उपागम जिसे मृदुल या कोमल उपागम के नाम से भी जानते हैं। तो इन चीज़ों को आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है। व्यवहार तकनीकी क्या होती है, अनुदेशन प्रारूप के बारे में, तो ये सारे टॉपिक यूनिट फर्स्ट में आपको कवर करने हैं। अगली यूनिट है टीचिंग टेक्नोलॉजी। यहाँ पर आपको शिक्षण का अर्थ पढ़ना है, आवश्यकता, सिद्धांत और शिक्षण की अवस्थाओं के बारे में। शिक्षण के स्तर कौन-कौन से हैं, उद्देश्य का क्या अर्थ होता है, ब्लूम के शैक्षिक उद्देश्य को आपको पढ़ लेना है, ये भी इंपॉर्टेंट है। संप्रेषण का अर्थ यानी कि कम्युनिकेशन के बारे में पढ़ना है, इसके उपकरण, स्रोत, प्रकार के बारे में। शैक्षिक संप्रेषण क्या होता है, शिक्षण प्रतिमान का अर्थ क्या है और विभिन्न शिक्षण कौशलों के बारे में आपको पढ़ लेना है। तो दोस्तों यूनिट सेकंड में आपको इन सारे टॉपिक को बहुत अच्छे से कवर करना है। आगे देखिएगा यूनिट थर्ड क्या है, मेथड ऑफ टीचिंग। यहाँ पर आपको पढ़ना है शिक्षण विधि क्या होती है, शिक्षण विधि का अर्थ क्या है, आवश्यकता क्यों है, प्रकार और इसकी विशेषताएं। देखिएगा कुछ विधियां हैं, योजना विधि जिसे प्रयोजना विधि भी कहते हैं, विचार विमर्श विधि, वाद विवाद विधि, समस्या समाधान विधि, इन सारी विधियों को पढ़ना है। विचार गोष्ठी क्या होती है, सम्मेलन क्या होता है, सम्मेलन का अर्थ, अभिक्रमित अनुदेशन का अर्थ और कंप्यूटर सहायित अनुदेशन का अर्थ। तो इन सारी चीज़ों को आपको यूनिट थर्ड में पढ़ना है। यूनिट फोर्थ है इंट्रोडक्शन ऑफ आईसीटी। तो आईसीटी का फुल फॉर्म क्या होता है ये जान लीजिए, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, ये आईसीटी का फुल फॉर्म होता है। यहाँ पर आपको सूचना तकनीकी के बारे में पढ़ना होगा। सूचना तकनीकी क्या है, आप बहुत अच्छे से इन topics को रट लीजिएगा, कवर कर लीजिएगा, समझ के रट के कैसे भी आप इसको कवर करिए, लेकिन आपको इसे पढ़ना है। इन सारे टॉपिक को आपको ज़रूर से ज़रूर तैयार करना है दोस्तों।
देखेंगे अगला है कंप्यूटर के बारे में आपको पढ़ लेना है। कंप्यूटर क्या है, इसकी पीढ़ियाँ कितनी पीढ़ियाँ रही हैं और किन किन पीढ़ियों में कौन कौन से कंप्यूटर अब तक आ चुके हैं, इनके बारे में आप पढ़ लीजिएगा। ईमेल क्या होता है, इंटरनेट क्या होता है, इसमें अंतर, टेली कॉन्फ्रेंसिंग क्या है, ये पढ़ना है। तो दोस्तों इस यूनिट में आपको ये सारे टॉपिक को पढ़ना है। आगे देखिएगा यूनिट फाइव है educational and ICT in Indian context. इसमें आपको ई अधिगम व ई शिक्षा के बारे में जानना है। स्मार्ट क्लास क्या होती है, digital board digital black board के बारे में, स्लाइड कैसे वर्क करती है, प्रोजेक्टर का कार्य क्या होता है, ओवरहेड प्रोजेक्टर कैसा कार्य करता है, ये चीज़ें पढ़नी है। Educational television broadcasting in India, ये चीज़ पढ़नी है। आगे देखेंगे दो टॉपिक और बचे हैं, तो यहाँ पर आपको पढ़ना है शिक्षा में ओ एच पी का प्रयोग कैसे होता है, ये क्या कार्य करता है, ये चीज़। और लास्ट में जो दिया गया है इग्नू के बारे में, इंदिरा गांधी मुक्त विश्वविद्यालय, ये टॉपिक इतना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि अब तक हर बार एग्ज़ाम में पूछा जा चुका है। तो दोस्तों इसको आपको ज़रूर से ज़रूर तैयार करना है, क्योंकि इस बार भी आपके एग्ज़ाम में ये ज़रूर आएगा, तो आपको ये ज़रूर पढ़ लेना है इंदिरा गांधी विश्वविद्यालय के बारे में। तो दोस्तों ये थी आज की क्लास, ये थे आज के टॉपिक। आई होप आपको आज की ये क्लास पसंद आई होगी। पता चला आपको कि हमको क्या-क्या पढ़ना है। देखिए अगर हमें पता चल जाए किसी एग्ज़ाम के बारे में कि हमें कौन-कौन से टॉपिक को कवर करना है, तो हमें बहुत अच्छे से उसको पढ़ने में अच्छा भी लगता है और हम जल्दी से उस सारे टॉपिक को कवर भी कर लेते हैं। तो दोस्तों आपको बस इतना ही टॉपिक को कवर करना है और आपके काफ़ी अच्छे स्कोर बनेंगे B.Ed में। तो दोस्तों ये थी आज की क्लास, आई होप आपको पसंद आई होगी। अगर क्लास अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे ऐसे ही कुछ नए टॉपिक के साथ, कुछ नए पेपर के साथ। धन्यवाद।